हाँ जी फ्रेंड्स, क्या हाल चाल? Welcome with Kritika Saw. मैं अपनी लाइफ का ये फेस जीना चाहती हूँ, मैं किसी और फेस में नहीं जाना चाहती क्योंकि मेरे लाइफ के हर फेस में कोई ना कोई ब्लैक पैच जुड़ा हुआ है। ये थे दीपिका मैडम के शब्द जब वो दे रही थी इंटरव्यू। तो मेरा क्वेश्चनिंग ये है मैडम आपसे कि आप जो कह रही हो कि मेरा लाइफ का ये जो फेस है यही बहुत अच्छा है, मैं इसी को बहुत एंजॉय कर रही हूँ। लोग कहते हैं ना कि प-, मुझे अपने बचपन में जाना है, चाहे जवानी वाला ज़िंदगी फिर से जीना है, वो कितना अच्छा पल था, सुनहरा पल था। तो दीपिका मैडम कह रही है कि मुझे वो सारे कुछ पल नहीं जीने हैं क्योंकि सब में मेरा कुछ ना कुछ एक ब्लैक पैच था, सब उस सारे फेस में कुछ ना कुछ हुआ था मेरे साथ। तो मुझे मैडम ये समझ में नहीं आता कि जब आप बचपन के दौर से गुज़र रही थी तब भी आपके साथ में कुछ हुआ, जवानी में भी कुछ हुआ, कॉलेज लाइफ में, शादी से पहले तक भी हुआ, शादी से पहले तक क्या, फर्स्ट शादी तक हुआ, सेकंड शादी में आपके साथ कुछ नहीं हुआ, सेकंड शादी का आप, आपके पास में कोई भी ब्लैक पैच नहीं है, उससे पहले तक का आपके लाइफ में जितना भी ड्यूरेशन था सब में आपका कुछ ना कुछ ब्लैक पैच है। तो फैज़ा मैडम आप एक बात बताइए कि सबके सब तो बुरे नहीं हो सकते, बुरे छोड़िए सबके सब तो गलत नहीं हो सकते ना, एक आप सही बात बाकी पूरा दुनिया गलत, ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि आप अभी अपने जनाब के साथ में रह रहे हो तो आप और आपका जनाब सही, क्योंकि इसी ड्यूरेशन में आपके साथ में कोई ब्लैक ब्लैक पैच नहीं हुआ है, कोई ब्लैक पैच नहीं रहा है, बाद बाकी लाइफ के जितने भी फेस है सब में आपके साथ में कोई ना कोई ब्लैक पैच रहा है, ऐसा आप ही ने कहा। तो इसका मतलब आप अपने बचपन में भी नहीं जाना चाहती हो। तो बचपन में तो इंसान अपने माँ बाप के साथ में ही रहता है, तो आपका बॉन्डिंग, आपका रिलेशन अपने माँ बाप के साथ में भी इतना ख़राब है, वो तो खैर हमें अभी पता चल ही जाता है, आपके व्लॉग्स के ज़रिए तो पता चल ही जाता है कि आपका बॉन्डिंग आपके फैमिली मेम्बर्स के साथ में कितना अच्छा है। लेकिन बचपन में उस समय तो जनाब आपको नहीं मिले थे, उस समय तो आपको कोई और प्यार करने वाला, माँ बाप से ज़्यादा प्यार करने वाला, ज़्यादा सपोर्ट करने वाला, जिसके साथ आप ज़्यादा कंफर्टेबल फील करती हो, ऐसा तो कोई नहीं था। तो उस समय भी ऐसा क्या हो गया था कि आपके ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा ब्लैक पैच आ गया था जो कि आप वापस से अपने बचपने में नहीं जाना चाहते हो, जवानी में नहीं जाना चाहते हो, मतलब शादी से सेकंड मैरिज से पहले तक का ड्यूरेशन में नहीं जाना चाहते। वो तो एक बात को समझ में आता है कि आप अपने एक्स हस्बैंड की वजह से नहीं जाना चाहते, वो जो भी आपका मैटर रहा होगा। लेकिन बचपन में जब आप कॉलेज लाइफ में थे, जब आपने कैबिन क्रू वाला सारा काम किया था, कैबिन क्रू बनी थी, उसकी पढ़ाई की थी, वो सारे ड्यूरेशन तो आपके अच्छे ही बीते थे। उन सब में ऐसा कौन सा ब्लैक पैच था कि आप उन सब ड्यूरेशन में भी नहीं जाना चाहते, उस फेस में भी नहीं जाना चाहते, बस खाली अभी वाले फेस में रहना चाहते हो? क्यों? Because आप एक लग्जरियस लाइफ जी रहे हो। पहले आपके साथ में ऐसा नहीं होता था, पहले ना तो यूट्यूब था, ना यूट्यूब पे व्लॉग आता था, ना आप इतना फेमस थी, ना आपको इतने पैसे मिलते थे, ना आप इतना पैसे कमाती थी कि अपने हिसाब से अपना लाइफस्टाइल जी सको।
अब अगर किसी के भी मम्मी पापा उतने ज़्यादा रईस नहीं होंगे तो अपने बच्चे को कोई हर चीज़ के लिए मना करेंगे कि जितनी मेरी कैपेसिटी है मैं उतना ही तुम्हें करके दे सकता हूँ। वो सब चीज़ आपको पसंद आती नहीं होगी। आपको चाहिए था शुरू से एक लग्जरियस लाइफ। आपने अपने व्लॉग में भी कहा कि मैं हमेशा से चाहती थी ना कि एक लग्जरियस लाइफ जीऊँ, एक लग्जरियस होम रहे हमारे पास में, अच्छा सा बाथरूम, किचन वगैरह, जहाँ जा कर के एंटर करने के साथ लगे कि हाँ what a luxurious situation, कितना अच्छा लग रहा है। तो ये सब कुछ पहले नहीं था because आप उतना इनकम नहीं था, इस वजह से उतना था नहीं आपके पास में। आपके एक्स हस्बैंड के साथ में भी यही सब कहानी हुई, इसी वजह से आपने तुरंत ये ज्वाइन बॉलीवुड ज्वाइन कर लिया। बॉलीवुड नहीं, एक्टिंग ज्वाइन कर ली। बॉलीवुड में तो अभी तक आप पहुँचे भी नहीं हो और मुझे लगता नहीं कि पहुँच भी पाओगे। जो भी हो, खैर आपने एक्टिंग ज्वाइन कर ली, वो भी अपने एक्स हस्बैंड के बदौलत, उनके सहारे से, ताकि आप एक्टिंग लाइन में जाओगे तो पैसे मिलेंगे, तो आप उस हिसाब से लग्जरियस लाइफ जी पाओगे। तो वो सब तो वो भी गंगा में बह गया, वो भी चला गया। उस समय आप फिर Shoaib से मिल गई और Shoaib के साथ आपको लगा कि चलो ये है उससे ज़्यादा ऊपर, मेरे एक्स हस्बैंड से ज़्यादा इनकम ये कमा सकता है, ये इसका फेस वैल्यू, इसका जो एक्टिंग का स्टाइल है, ये सारा कुछ मीडिया में पब्लिक को बहुत पसंद आएगा, तो आगे मेरा फ्यूचर इसके साथ में सेट होगा, तो चलो मैं इसी को पकड़ती हूँ और इसी के साथ लग्जरियस लाइफ जीती हूँ। तो अब उस चीज़ से हटने के लिए, उस चीज़ से मुकरने के लिए आप बोल रहे हो कि हाँ बहुत सारा ब्लैक पैच था इसीलिए मैं उस सब फेस में नहीं जाना चाहती, जबकि अभी भी अभी भी आप जितना अम्मी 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 करती हो उतना आप मम्मी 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 नहीं करती हो, क्योंकि आपका बॉन्ड ना आपके बहन के साथ में बना हुआ है, ना मम्मी के साथ में, ना पापा के साथ में, किसी के साथ में नहीं, कोई दिखता भी नहीं है आपके ब्लॉग में। आपके पापा तो कितने दिनों से सबा की शादी के पहले, सबा की शादी के पहले आप उनको मार्केट लेकर के गई थी, वही लास्ट ब्लॉग में वो नज़र आए थे, उससे पहले उसके बाद तक तो अभी कहीं भी नज़र नहीं आते।
वो।
और इस बारे में आपसे काफ़ी सवाल किया गया, लेकिन आपके मुंह से एक बकार नहीं निकला, क्योंकि आपके पास में बोलने का कोई जगह ही नहीं है, आपके पास में बोलने के लिए कुछ है ही नहीं कि आप सफाई दोगे या कुछ बोलोगे। सब जानते हैं कि आपका आपका रिलेशन अपने फैमिली मेम्बर के साथ में कैसा है। आपकी बहन का तो कभी जिक्र तक नहीं होता कि बहन, जीजा, बच्चे वो सब कहाँ हैं, कैसे हैं, आपसे बातचीत होती है कि नहीं होती है। आपको बस एक Shoaib प्यारा था, बस आपने अपना कास्ट चेंज कर करके Shoaib से शादी कर ली, क्योंकि आपको मालूम था कि इसके साथ मेरा लाइफ सेट है, यहाँ मैं लग्जरियस लाइफ जी भी लूँगी और मेरा जो ड्रीम है कि मुझे हाउस वाइफ बनना है, वो हाउस वाइफ बनने वाला सपना भी यहाँ पूरा हो जाएगा, क्योंकि घर बैठे बैठे ही सब कुछ मिल जाएगा, तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। और अब तो खैर यूट्यूब से और ज़्यादा अच्छी खासी कमाई हो जाती है। आपको अगर पैसे नहीं कमाने हैं, टोटली हाउस वाइफ बनना है, तो फिर यूट्यूब भी क्यों चलाती हो, वो भी छोड़ दो, व्लॉग भी बनाना छोड़ दो, क्या फ़र्क, क्या ही फ़र्क पड़ जाएगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन ना, वो कैसे छोड़ देंगे, पैसे भी तो चाहिए, लग्जरियस लाइफ जीने के लिए पैसे भी चाहिए, और डिंग भी हाँकना है कि मुझे हाउस वाइफ बनना था। सो खैर बैक टू the point, मेरा कहने का यही मतलब है कि सबके सब बुरे नहीं हो सकते हैं, सबके सब गलत नहीं हो सकते हैं। कमी आप में ही है, प्रॉब्लम आपके साथ में ही है, आपको हर चीज़ से प्रॉब्लम है, हर सिचुएशन से प्रॉब्लम है, हर सिचुएशन में आपको सब चीज़ अपने हिसाब से चाहिए होता था, शुरू से आज भी चाहिए होता है। इसी वजह से आपका ना तो कभी किसी के साथ में कुछ पटा है ना बना है, कभी कुछ भी नहीं हुआ है। इसी वजह से आपका सबके साथ में कोई ना कोई ब्लैक पैच रहा है। और जनाब का जहाँ तक बात रहा है तो यहाँ आप इन्हें अपने इशारे पर नचवा रही हैं, क्योंकि जनाब के पास में कोई काम धाम था नहीं जब आप इनसे शादी की थी, तो जनाब भी आपके इशारे पर नाचना चालू कर दिए कि चलो कम से कम पैसे तो आ रहे हैं, पेट तो पल रहा है, किसी तरह रोटियाँ, मेरा रोटी तो पेट में जा रहा है ना। इसी चलते जनाब ने आपकी बात मानी और आपके इशारे पर नाचे। तो अब आप धीरे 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 कर करके आप उसके इशारे पर नाच रही हो कि कम से कम मुझे लग्जरियस लाइफ भी मिल जाएगा और हाउस वाइफ बनने वाला सपना भी पूरा हो जाएगा। दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर करके चल रहे हो कि किसी तरह चलो निभ जाए, वरना लोग फिर यही कहेंगे कि पहले भी एक रिश्ता टूट गया, डिवोर्सी थी, दूसरा शादी की और उसके बावजूद ऐसा हो गया, तो कमी दीपिका में ही है। आप अपनी कमियां छुपाने के लिए छुपाने के लिए आप दूसरे पर इल्ज़ाम डालते हो, दूसरे को ब्लेम करते हो कि उसके साथ में मेरा ऐसा सिचुएशन था, उसके साथ में मेरा ऐसा सिचुएशन था, बहुत सारे Black Paches थे, बहुत सारा, अ, डिफ़िकल्टीज़ था, बहुत प्रॉब्लम था, ये था वो था, फलाना ढिमकाना, जितना भी लंबा चौड़ा लेक्चर मारते हो वो सब तब इसीलिए ताकि आप अपनी गलतियां छुपा सको, आप अपनी हरकतें छुपा सको और लोग आपको ब्लेम ना करें।
अपनी कमियों को छुप।
आपका इमेज जो सो कॉल्ड इमेज दुनिया के सामने बहुत ही अच्छा और प्योर वाइफ, प्योर बहू, सेंसिबल लड़की, बहुत ही प्यारी अच्छी बच्ची का जो है वो कहीं ख़राब ना हो जाए। बस उसे छुपाने के लिए आप इतना लंबा चौड़ा जो लेक्चर मारते हो और एक एक पॉइंट चुन चुन के बोलते हो ताकि लोगों को, लोगों के सामने सिंपैथी बटोर सके। तो ये सब आपकी खुद की हरकत के वजह से ऐसा है मैडम, इसके लिए दूसरे को ब्लेम करने का कोई ज़रूरत नहीं है, कोई दरकार भी नहीं है। और ये चीज़ कहीं से भी सही भी साबित नहीं होती है, गलती आपकी है। सो गाइस, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दे, साथ ही साथ चैनल पर बने रहे और इब्राहिम फैमिली से जुड़ी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। अपना ध्यान रखें। Have a nice day. Bye.